इस समय पर हमें कुछ खरपतवार खरपतवार नाशियों का भी प्रयोग करना होता है। जो किसान भाई रासायनिक विधि से खरपतवार नियंत्रण करना चाहते हैं, उनको रसायन चुन लेने चाहिए। इसमें ब्यूटाक्लोर नाम की दवाई आती है, जिसका डेढ़ से दो किलोग्राम सक्रिय तत्व प्रति हेक्टर। अगर ये ना हो तो आप एनिलोफॉस ले सकते हैं। एनिलोफॉस का दशमलव चार से दशमलव पाँच किलोग्राम या यूँ कहिए 400 से 500 ग्राम मात्रा ले सकते हैं, अथवा पेंडीमिथालिन का सक्रिय तत्व एक से डेढ़ किलोग्राम प्रति हेक्टर प्रयोग कर सकते हैं, या प्रेटिलाक्लोर दवाई आती है जिसकी मात्रा आप दशमलव सात पाँच से एक किलोग्राम प्रति हेक्टर के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, इन दवाइयों में से सिर्फ एक दवाई ही आपको लेनी है और उसकी जो मात्रा हमने बताई है उस हिसाब से लें और इस मात्रा को आप 600 लीटर पानी में घोल बनाकर जो आपने रोपाई की है उसके तीन से चार दिन के अंदर अंदर उसका आप छिड़काव कर दें, तो इससे कम से कम शुरू के 20-25 दिन आपके धान के खेत में खरपतवार नहीं आएंगे। कई बार ऐसा भी देखने में आता है कि अचानक बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है और हमारे धान के कुछ पौधे उखड़ जाते हैं, या मान लीजिए हमने कमज़ोर पौध लगाई है तो वो भी मर जाती है। तो करीब एक हफ्ते बाद, यानी रोपाई के एक हफ्ते बाद आप अपने खेत में चारों तरफ अच्छी तरह से घूम के देख लें, कहीं कोई पौधे उखड़ तो नहीं गए हैं या मर तो नहीं गए हैं, उनकी जगह पर आप तुरंत नए पौधे लगा दें। किसान भाइयों, इन दवाइयों में से सिर्फ एक दवाई ही आपको लेनी है और उसकी जो मात्रा हमने बताई है उस हिसाब से लें। अगर हम धान के खेत की तैयारी अच्छे तरह से करते हैं, उसमें समुचित उर्वरक प्रबंधन करते हैं, फिर अपनी पौध को, स्वस्थ पौध की हम रोपाई करते हैं और रोपाई भी हमें सही दूरी पर करनी है, सही वैज्ञानिक तरीके से करनी है, अधिक गहरी नहीं करनी है, और साथ ही हमें जो खरपतवार नाशियों का प्रयोग करना है जो रोपाई के समय होता है, वो अगर हम करते हैं तो आप पाएंगे कि आपकी धान की फसल की बढ़वार अच्छी होगी, वृद्धि अच्छी होगी और आपको उपज भी इससे अच्छी प्राप्त होगी।